Hello everyone, this is Sonam Srivastava. Now today we are starting the question number 8 of exercise 5.4 of class 6 NCERT Math. Okay, let's begin. Question, uh, the question is find the measure of uh, find the measure of angle shown in the each figure. अब नीचे आपको फिगर दिए गए हैं, इनको आपको मेजर करना है। फर्स्ट एस्टिमेट, सबसे पहले आपको एस्टिमेट करना है विद your eyes, सबसे पहले आपको देख के गेस करना है। And then find the actual measure with a protractor. उसके बाद आपको प्रोटेक्टर की हेल्प से इसका मेजरमेंट करनी है। Then चलिए स्टार्ट करते हैं हम। ये बुक का आपका क्वेश्चन है। तो सबसे पहले जब भी हम मेजरमेंट करना स्टार्ट करते हैं, अगर कोई भी हमें जैसे कोई सर्कल गिवन है तो पूरा होल सर्कल जो होता है वो 180 degree, whole, whole circle 360 degree का होता है। एंड जब हम सेमी सर्कल यानी सर्कल का हाफ करते हैं, डायमीटर जो है सर्कल को टू पार्ट में डिवाइड करती है एंड उस वन पार्ट को हम क्या कहते हैं, सेमी सर्कल। एंड यहाँ पे क्या होती है, सर्कल का सेंटर। तो सेमी सर्कल जो होती है, सेमी सर्कल अगर स्ट्रेट लाइन बनती है सेमी सर्कल पे, डायमीटर, डायमीटर क्या है, स्ट्रेट लाइन बनाता है और यहाँ पे 180 डिग्री का एंगल, यहाँ पे 180 डिग्री का एंगल बनता है। एंड जब वन फोर्ट, अ, 190 डिग्री का एंगल कब बनता है, जब भी कोई सर्कल जो है one fourth, it's mean one fourth of a revolution, एक सर्कल का वन फोर्थ पार्ट जो है 90 डिग्री का एंगल बनाता है। Then ये क्या होगा, 90 डिग्री। अब हमें यहाँ पे सबसे पहले first of all we estimate here. Then हम कैसे एस्टिमेट करेंगे, ब-, सबसे पहले हमें एस्टिमेट करना है, देख के बताना है। जैसे ही हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे क्या होगा, एग्जैक्ट 90 डिग्री, यहाँ पे सेमी सर्कल होगा एंड ये पूरा एक सेमी सर्कल हमें गिवन है और उसका अगर हाफ करेंगे ये पूरा 180 है एंड इसका जब हाफ करेंगे then we will find, then we will get 90 degree. Then यहाँ पे अगर हम, हमें क्या मिलेगा, 90 डिग्री एंड इसके बिल्कुल मिड में होगा 45। अब हम देखें कि ये जो इतना पार्ट है क्या बिल्कुल मिड में ये वाली लाइन आ रही है, अगर मिड में आ रही है इसका मतलब वो 45, 45 होगा। एंड अगर ये लाइन जो है इसके इधर 45 से ग्रेटर जाती है मिड से, then वो एंगल क्या होगा, 45 से ग्रेटर होगा, इस मिड यहाँ पे होगा लगभग। एंड ये वाली लाइन जो दूसरी रे है वो क्या है, इस लाइन के अंदर है, it's mean ये 90 डिग्री, अ, 45 डिग्री से कम होगा। तो चलिए हम लोग मेजर करके इसको देखते हैं कि ये एंगल कितने डिग्री का है। तो कैसे मेजर करते हैं, जो, जो भी एंगल है फर्स्ट रे ये एंड सेकंड रे ये है। अब इसका कॉमन पॉइंट ये है, और कॉमन पॉइंट को हम बिल्कुल यहाँ पे, यहाँ पे रखते हैं।
एंड ये वाली लाइन को हम इस वाली लाइन के बिल्कुल एग्जैक्ट इस वाली लाइन के ऊपर रखेंगे। तो जब हम इसको मेजर करेंगे then देखिए सेकंड ये लाइन ये जीरो से कंसी-, इसको कहाँ से कंसीडर करेंगे, जीरो नीचे वाली रो में जो जीरो लिखे हैं, स्टार्ट कहाँ से करते हैं, जीरो से। जैसे हमने कोई भी एंगल हम बनाना स्टार्ट करेंगे तो वो जीरो, then वो आगे बढ़ता जाता है 1 2 10 20, then यहाँ पे हमें 90 मिलता है। तो जब हम इधर से स्टार्ट करते हैं then हम जीरो नीचे वाले दे-, अ, जो नंबर्स नंबरिंग है उनको लेते हैं। जैसे ये एंगल उलट के बना हो, जब इधर से एंड ऐसे बना हो, then हम कैसे लेंगे, हम यहाँ से इस वाली लाइन को जब ऐसे रखेंगे, जैसे ये एंगल है 90 डिग्री, तब हम ऊपर वाले एंगल को यहाँ से, यहाँ 180 है एंड यहाँ पे जीरो है, तब हम इस वाले ऊपर वाली ला-, अपर लाइन में जो भी लिखा है हम उस वहाँ से लेना, वहाँ से एंगल स्टार्ट करते हैं। अब हम ये वाला एंगल देखेंगे कितने डिग्री का है, तो इस एंगल की मेजरमेंट है 40 डिग्री। ये एंगल कहाँ पे देखिए एग्जैक्ट इस वाली लाइन के ऊपर है और ये वाली लाइन कहाँ पे है 40 degree. It's mean the angle the measurement of this angle is 40 degree. And हम नीचे ऐसे राइट भी लिख, लिख भी देंगे the, the measurement of angle equal to 40 degree. Now next है, अब ये हमें, अब यहाँ पे हमें सबसे पहले गेस करना है, तो हम यहाँ पे देखेंगे अगर यहाँ बिल्कुल मिड में ये कहाँ पे होगा 90 डिग्री, एंड अब ये 90 डिग्री से ग्रेटर है, 90 डिग्री से ग्रेटर है, इट्स मीन ये 90 डिग्री से ज़्यादा ही होगा। चलिए हम मेजर करते हैं इसको, ये कितना होगा, सॉरी, अब देखिए ये बिल्कुल ना तो 120 पे है ना तो 130 पे है, यहाँ पे है 130 एंड यहाँ पे है 120। अब 130 एंड 130 20 के बीच वाली लाइन में है ये 120 एंड ये 130, उसके बीच में बिल्कुल मिड में है, तो बिल्कुल 120 और 130 के बीच में कौन सा आएगा नंबर आता है 125। इट्स मीन इसकी मेजरमेंट कितनी होगी 125, सॉरी थोड़ा ये सही से नहीं रखा है, नीचे खिसक गया है।
हम्म, ये अब हम देखेंगे इसकी मेजरमेंट कितनी है। हम यहाँ हम 0 से कंसीडर करेंगे एंड ये वाली लाइन ये कहाँ पे जा रही है, exact 130। It's mean the measurement of this angle is 130 degree. Now move to the next question. अब हम इसका देखेंगे कि ये एंगल कितना का है। तो सबसे पहले ऐसे ही हम इस यहाँ पे रखेंगे एंड अब देखिए ये एंगल जो है 60 एंड 70 के बिल्कुल मिड में है, तो 60 एंड 70 के मिड में कौन सा नंबर आएगा, 65। It's mean the measurement of this angle is 65। Now next is, अब हमने ऐसे रखा, देखिए ये वाली लाइन कहाँ से हम 0 से लेंगे एंड सेकेंड लाइन अब कहाँ पे जा रही है, सेकेंड लाइन देखिए 130 एंड 140 के मिड में है, 130 एंड 140 के मिड में है, तो 130 और 140 के बीच में होता है 135। 130 से ज़्यादा है, 140 से कम है, तो ये कहाँ पे आएगा, 140, 135। अब जब भी इसके बीच में आए, जैसे ये एंगल क्या है 0 डिग्री एंड ये 10 डिग्री, अब अगर बीच वाली लाइन पे 0 से 10 के बीच में तो then वो क्या होगा 5 डिग्री। ऐसे 10 एंड ये एंगल यहाँ पे अगर आती है देन 10 डिग्री एंड यहाँ पे 20 डिग्री। अगर मिड में आती है देन ये मिड वाली लाइन पे अगर आ जाए देन वो क्या होगा 25, उसके बीच वाला नंबर हमें ले लेना होता है। So this question is completed. Now move to the next question. Next question है क्वेश्चन नंबर 8। तो क्वेश्चन नंबर 8 है find the find the measure of the angle shown in each figure. ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं। Now, now question number 9 is find the angle measure between the hand of a clock in each figure. अब हमें यहाँ पे, अ, क्लॉक में ये जो भी ये निडल दी गई है इनकी मेजरमेंट हमें बतानी है between the hands of clock. Clock hands ये गिवन है और इनकी मेजरमेंट हमें फाइंड करनी है। तो हम इसकी मेजरमेंट कैसे फाइंड करेंगे, इसको मैं इसकी मेजरमेंट फाइंड करने के हमारे पास, अ, दो तरीके हैं। फर्स्ट is कि हम with the help of protractor, protractor की हेल्प से हम इसका मेजरमेंट कर लें। जैसे हमने ऊपर वाले फर्स्ट थर्ड क्वेश्चन नंबर 8 में हमने बताया एंड 4 5 क्वेश्चन नंबर में ऐसे प्रोटेक्टर की हेल्प से एंगल को मेजर करना हम अच्छे से सीख चुके हैं। तो सबसे पहले हम प्रोटेक्टर की हेल्प से हम इसको मेजर कर सकते हैं एंड थर्ड सेकेंड वे है, सेकेंड वे से हम कैसे इसको मेजर कर सकते हैं। जैसे ये पूरा क्या है, one revolution, one revolution is equal to 360 degree, one revolution is equal to 360 degree and one revolution is 360 degree and ये 360 डिग्री में कितने पार्ट हैं, 12 पार्ट। इट्स मीन वन रिवोल्यूशन जो है वो 12 पार्ट के भी इक्वल होगा। Then 12 part is equal to 360 degree. अब अगर 12 पार्ट इसमें टोटल गिवन है वो 360 डिग्री के इक्वल है, देन वन पार्ट कितने डिग्री के इक्वल होगा, one part equal to 360 degree upon 12। ऐसे जैसे मान लीजिए आपके पास 10 चॉकलेट, अगर आप 10 टॉफ़ी मान लीजिए, अगर suppose that you bought 10 toffees, price of 10 toffees equal to मान लीजिए 50 रुपए है। Then price of one toffee कैसे आप निकालते हैं, one, one toffee, one toffee equal to 50 upon 10 equal to 5 रुपये। देन अगर टेन, 10 टॉफ़ी की प्राइस 50 रुपये, वन टॉफ़ी की प्राइस आप कैसे निकालते हैं, दोनों को 10 से डिवाइड कर देते हैं। ऐसे ही 12 पार्ट अगर 360 डिग्री के इक्वल है, देन वन पार्ट जो है कितने डिग्री के इक्वल होगा, 360 डिग्री अपॉन 12, 12 वन जा 12, 12 थ्री जा थ्री थर्टी सिक्स एंड ये 0 यहाँ पे है, ये ऐड हो जाएगा। Then one part equal to 30 degree. It's mean अगर जैसे यहाँ पे वन पार्ट जो है वो 30 डिग्री का एंगल बनाएगा, जब वन पार्ट 30 डिग्री का एंगल बनाएगा, अगर टू पार्ट हम यहाँ पे करते हैं देन ये 30 डिग्री, ये 30 degree, 30 plus 30 is 60 degree. अगर तो दो पार्ट हम लेंगे देन 30 डिग्री, तो हम कैसे निकालेंगे यहाँ पे जितने पार्ट होंगे उसको, जैसे वन पार्ट 30 डिग्री का है, अगर टू पार्ट में हमें एंगल बताना है देन 2 को 30 से मल्टीप्लाई कर देंगे, इट्स मीन टू पार्ट कितने डिग्री के इक्वल होंगे, 60 डिग्री के। ऐसे ही थ्री पार्ट अगर हमें निकालना है तो थ्री पार्ट कितने डिग्री के इक्वल होंगे, three into thirty equal to three three जा nine, it's then three part is equal to 90 degree. Then अगर हमें इसमें फर्स्ट का बताना है ये कितने डिग्री का एंगल होगा, तो 1 2, यहाँ पे कितने पार्ट आ रहे हैं, फ-, यहाँ से कंसीडर करेंगे हम 1 2 3, यहाँ टोटल 3 पार्ट हैं, 1 part equal to 30 degree, it's mean 3 part equal to क्या हो जाएगा 90 डिग्री। देन The measurement of this angle is 90 degree. And next है, अब यहाँ पे हमें सिर्फ ये क्या है, यहाँ पे सिर्फ वन पार्ट है। वन पार्ट कितने डिग्री का एंगल बनाता है, 30 डिग्री। इसका मतलब इसकी मेजरमेंट कितने डिग्री की होगी, 30 डिग्री। एंड यहाँ पे अब हम देखेंगे कितने डि-, यहाँ पे पार्ट हैं, 1 2 3 4 5 6। यहाँ पे टोटल 6 पार्ट हैं and 6 part, one part is equal to 30 degree, then 6 part equal to कैसे, कितने डिग्री के इक्वल होगा, 6 3 जा 18 and 0। It's mean the measurement of this angle is 180 degree. अब यहाँ पे हम देखें जब भी एल शेप बनता है वो क्या होता है, 90 डिग्री। एंड यहाँ पे बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन 180 डिग्री की होती है। स्ट्रेट लाइन पे कितने डिग्री का एंगल बनता है, 180 डिग्री, जिसे हम क्या कहते हैं, straight angle. Okay, this question is completed. Now come to the next question. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, इन्वेस्टिगेट। अब हमें यहाँ पे इन्वेस्टिगेट करना है। In the given figure the angle measure 30 degree. अब यहाँ पे एक गि-, अम, हमें ये फिगर गिवन है, ये, यहाँ, ये एंगल यहाँ पे दिया गया है जिसकी मेजरमेंट है 30 degree. Look at the same figure through a magnifying glass. अब अगर हम इस, इसी सेम फिगर को मैग्नीफाइंग ग्लास में देखें, then does the angle becomes larger, तब क्या ये एंगल हमें लार्जर दिखेगा? अगर इसी फिगर को हम मैग्नीफायर ग्लास में देखते हैं, then हमसे पूछ रहा है तब does the angle becomes larger, then क्या ये एंगल जो है लार्जर हो जाएगा, लार्जर दिखेगा हमें। Does the size of angle change, and जो, अ, 30 डिग्री है क्या इस एंगल का साइज चेंज हो जाएगा या बढ़ जाएगा या तो घट जाएगा? तो हम, अ, ड-, हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, no the size of the angle, the size, the size of the angle does not change. Sorry, अगर हम जैसे ये वाला हमारे पास ये गिवन फिगर है, इसको हम मैग्नीफायर ग्लास में भी देखेंगे, देन इसका पूरा शेप जैसे ये है, जब उसको ये इसका साइज लार्जर होगा देन इसका पूरा साइज जो है लार्जर होगा ये, एंड तब इसका एंगल भी सेम एंगल, ये पूरा फिगर ही लार्जर हो जाएगा, इसमें कोई डिफरेंस नहीं आएगा। जैसे इसको हम कितना भी बड़ा करें, देखिए यहाँ पे एंगल में कोई भी डिफरेंस नहीं आ रहा है। इट्स मीन इसको हम उस ग्लास में भी देखेंगे देन ये ऐसे ही रहेगा, इसके एंगल में कोई भी चेंज नहीं होगा। That's it, this question is completed and we will cover the next question of we will cover the next question in next video. Thank you for watching this video and please like, share and subscribe जरूर करिएगा।